योग कर्मसु कौशलम, योग कर्म की कुशलता का नाम है। शरीर, मन और बुद्धि तीनों का समन्वय योग है। और मैं इस वक्त कैथल के मिनरवा पब्लिक स्कूल में मौजूद हूँ और मुझे लगता है कि जून की छुट्टियों का इससे अच्छा उपयोग नहीं हो सकता बच्चों के लिए। जिस तरह से अवकाश होते ही बच्चों की ज़िद होती है कि कहीं घूमने जाएंगे, लेकिन इन बच्चों की ज़िद है कि ये योग सीखेंगे। तो इस वक्त मिनरवा पब्लिक स्कूल में हूँ और योग शिविर का आयोजन किया जा रहा है और योग शिविर के दौरान बच्चे जिस तरह की विधाएं सीख रहे हैं और जिन आचार्यों के माध्यम से सीख रहे हैं वो तमाम जानकारी आपके साथ साझा करेंगे। और पहले एक बार देख लेते हैं इन बच्चों की योग कलाएं और इनके करतब।
पहले दिन तो हमारे पास आए आठ बार, दूसरे दिन आए।
आचार्य सूर्यदेव आर्य गुरुकुल कुरुक्षेत्र की ओर से अभियान चला जा रहा है पूरे हरियाणा भर में और उसी के तहत ये कार्यक्रम चला रहे हैं।
जी। जी।
गर्मी की छुट्टियां होते हैं, बच्चे खाली घूमते हैं, उनको अच्छी आदतें, उनको संध्या, हवन, यज्ञ, भक्ति, ज्ञान और योग अभ्यास कराते हैं।
जी।
और इस आयु में ब्रह्मचर्य और योग की आदत पड़ जाती है तो महान बनता है। उसी को लेकर के ये कार्यक्रम चला रहे हैं।
हम्म।
और मेरे साथ में वीरेंद्र जी शिक्षक हैं, ये भी काम करते हैं। और इस सारे कार्यक्रम के आयोजक संयोजक हैं हमारे गुरुकुल कुरुक्षेत्र वेद विभाग की ओर से मनीराम जी आर्य, उनका भी विशेष सहयोग आशीर्वाद रहता है।
गांव के स्कूल में कितने दिनों से ये आयोजन की चल रहा है?
यहाँ एक सप्ताह हो गया हमें आए हुए, छः तारीख को आए थे, आज बारह तारीख है।
जी। हम्म। बच्चों का या ग्रामीणों का किस तरह का रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है?
बच्चों का तो बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स है, सौ तक भी बच्चे हमारे पास रहे, आज पचास साठ हैं, तो बच्चे तो खूब रुचि लेते हैं।
जी। हम्म।
गांव के पेशेंट भी हमारे पास आते रहे हैं, कईयों को तो दो तीन में ही बहुत लाभ हुआ है, रोगी भी आते रहे हैं।
हम्म। हम्म। मिनर-, ओ, मिनरवा पब्लिक स्कूल के बच्चों से कोई खास निवेदन, आपको कैसे लगे बच्चे यहाँ के?
मिनरवा पब्लिक स्कूल का जैसा आदर्श नाम है, ऐसे ही बच्चे हैं, अनुशासित हैं, नहीं यहाँ करके अनुशासनहीनता नहीं करते हैं, आदेश का पालन करते हैं।
हम्म। हम्म। गुरुकुल की फिर आगे की भूमिका क्या रहेगी, खासकर जून महीने में?
गुरुकुल के ये वैसे तो पूरी छुट्टियाँ हम शिविर चलाते हैं।
जी।
ये जितनी भी छुट्टियाँ रहती हैं उसमें शिविर चलते हैं, योगासन, प्राणायाम, व्यायाम, लाठी चलाना सब कराते हैं और आगे भी ये कार्यक्रम चलता रहेगा।
जी।
जब छुट्टियाँ बंद हो जाएगी, बाहर बैठने का मौसम आएगा तो पूरे विद्यालयों को हम योग, प्राणायाम, ध्यान, मेडिटेशन कराएंगे।
हम्म, जी। योग को लेकर हमारे दर्शकों को क्या संदेश देंगे आप? एक आखिरी सवाल।
मेरा लगभग पचास वर्ष का एक अनुभव रहा है योग के बारे में।
जी।
मैं नेचुरोपैथी का भी डॉक्टर हूँ। दुनिया में बहुत पैथियाँ तो फेल हो रही हैं जिनके साइड इफ़ेक्ट आ रहे हैं, परंतु सुखी और सही इलाज के लिए शरीर और मन को शारीरिक और मानसिक रूप से सही करने के लिए कोई है तो केवल योग, प्राणायाम, व्यायाम और प्राकृतिक चिकित्सा, ये सर्वोत्तम उपाय है।
जी।
योग हमारे जीवन का सबसे मूल्य स्थान है और योग करने से शरीर स्वस्थ रहता है और सभी लोगों को योग करना चाहिए, क्योंकि योग करने से निरोगी काया हो जाती है।
हम्म, जी। जी।
हाँ।
अब ये किसके दि- दिशा निर्देशानुसार इस तरह के आयोजन किए जा रहे हैं?
गुरुकुल कुरुक्षेत्र आचार्य देवर जी महामहिम राज्यपाल गुजरात के आदेश अनुसार पूरे हरियाणा में और कैथल और कुरुक्षेत्र में तो विशेष उनकी द्वारा ही ये कार्यक्रम चलते हैं और हम लगातार छः सात साल से यहाँ कैथल में हर स्कूल में हर गांव में योग की कक्षाएं लगा चुके हैं और दोबारा ये दूसरी बार हर गांव में जा रहे हैं।
जी। जी। दर्शकों से कोई खास खास निवेदन हो योग को लेकर, क्योंकि अभी 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आने वाला है, उसके उपलक्ष्य में आप।
मेरा हाँ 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 जी, मेरा सभी गांव वासियों से भी, स्कूलों से भी और जनता से भी अनुरोध है कि ज़्यादा से ज़्यादा योग दिवस के दिन भी योग करें और ये पूरे देश में मनाया जाता है, ऐसा हमारा मानना है।
जी।
करम सिंह, मैं गांव साथ से हूँ।
जी।
मैं मेरा गुरुजी है आचार्य सूर्यदेव जी, क्योंकि मैंने बचपन से इनसे बहुत कुछ सीखा है।
जी।
एक मेरे दिल की इच्छा थी मैं अपने गुरुजी से मिलूं, इन्हों मैं इनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है।
हम्म।
आज मैं गांव साच के अंदर इनके आदेश अनुसार जो इन्होंने शिक्षा दी थी, मेरे गांव में लगभग चार सौ के करीब बच्चे आते हैं, लड़के और लड़कियां।
हम्म। हम्म।
हरियाणा का शायद पहले गांव होगा जिसमें चार सौ लड़के और लड़के इकट्ठे ग्राउंड में खेलते हैं, वो बिल्कुल निःशुल्क।
हम्म। हम्म।
गांव वाले भी सहयोग कर रहे हैं, लेकिन मेरा ऐसा मानना है सबसे पहले अपना स्वास्थ्य है, उसके बाद संस्कार, उसके बाद शिक्षा बाद की बात है।
हम्म। हम्म।
अगर स्वास्थ्य होगा, स्वास्थ्य अच्छा होने से बच्चा तभी कुछ करेगा।
हम्म।
इसे को देखते हुए हमारे गांव के जो युवा है विदेशों में गए हुए हैं, उन्होंने हमारा बहुत सहयोग किया है। जो ग्राम पंचायत लगातार वो भी सहयोग कर रही है।
हम्म।
और जो बच्चे हैं, मेरा ऐसा मानना है क्योंकि जब कोरोना के समय में बच्चे फ़ोन देख रहे थे, टीवी देख रहे थे, उनकी मतलब भविष्य अंधकार की तरफ जा रहा था, बिल्कुल अंधकार की तरफ जा रहा था।
हम्म।
बच्चे का चिड़चिड़ा स्वभाव था, तो हमने कैंप लगवाया।
हम्म। हम्म।
तो शिक्षा मेरे गुरुजी की है, इसमें कोई संदेह नहीं है।
जी।
तो हमने कैंप लगवाया, कैंप एक महीने का लगा लगा, तो बच्चों का थोड़ा स्वभाव में परिवर्तन होया और पढ़ाई में भी ध्यान लग गया और मानसिक और शारीरिक दोनों प्रकार से विकास होया उन बच्चों का।
हम्म। जी।
आसपास के गांव गुहांड के लोग योग को किस तरह अपना सकते हैं और आप उसमें किस तरह से महत्व दे सकते हैं लोगों को, ये बताइए।
देखो सच बात यह है क्योंकि पेरेंट्स का सहयोग जरूरी है।
जी।
आचार्य जी कुछ नहीं कर सकते और कोई शिक्षक कुछ नहीं कर सकता।
हम्म। हम्म।
पेरेंट्स का, पेरेंट्स को इस बात का ज्ञान होना चाहिए क्योंकि आज एक एक बच्चा हर परिवार में, अगर वो बच्चा थोड़ा बुराई की लत चला गया, बीमारी की साइड चला गया, उस बच्चे की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी।
हम्म। हम्म हम्म।
मैं तो सबसे ये हाथ जोड़ के ये विनती करता हूँ सभी पेरेंट्स से भी अपने बच्चों का ध्यान रखें, ज़्यादा से ज़्यादा समय उनको कंट्रोल रखें भी इधर उधर आवारा न जाने दे, ज़्यादा फ़ोन यूज़ न करने दे, टीवी वगैरह न देखने दे उनको। जितना हो सका उनको योग करवाओ, व्यायाम करवाओ और खेलने कूदने में थोड़ा समय देना जरूरी है बच्चे को, क्योंकि बच्चा बच्चा हो गया कोई भी हो आज मानसिक तनाव में है।
हम्म।
इसका मेन कारण क्या अकेलापन है।
जी।
जो सच्चाई है अकेलापन है। जैसे हम बच्चे हैं व्यायाम कर रहे हैं, इनको अब ये टीवी मोबाइल टेंशन बिल्कुल मुक्त है ये।
हम्म।
तो ये एक बहुत बढ़िया, ये बहुत बढ़िया पहल है।
हम्म, बिल्कुल। अगर लोग आपसे जुड़कर योग सीखना चाहें, योग का प्रशिक्षण लेना चाहें तो वो क्या करें?
देखिए योग तो मेरे गुरुजी सिखावेंगे, मैं हूँ कबड्डी कोच और उसके गुरुजी के आदेश अनुसार मैं गांव में अपने बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दे रहा हूँ।
जी। हम्म।
चार सौ, मैं बताया ना, चार सौ के करीब बच्चे हैं, सौ प्लस लड़की हैं जो रेगुलर आते हैं, अटेंडेंस लगा सबकी।
जी। हम्म। जी।
तो मेरे गांव के अंदर पहले थोड़ा नशे का प्रभाव हो गया, लेकिन अब बिल्कुल एक अच्छा माहौल है सारे गांव में, बच्चे संस्कारी है, सब कुछ अच्छा अच्छा है, सब कुछ बढ़िया अच्छा है।
हम्म। शुक्रिया।
धन्यवाद।